यह जी लाओर स्टेशन पे हम चाय के लिए फोड़ा जाते बीट करें जी तो यह नना मुना सा बच्चा भी हमारे साथ हमारी पोगी में सबसे त्यार रहा है आपका नाम किया है? चानी है? चानी तो यह जा रहा है तो यह जा रहा है तो यह जा रहे हैं तो यह जो विलाग है बड़ा फज़ेका होने वाला है क्यूंकि रास्ते के तमाम मनाजिर भी आपको दिखाएंगे सफरी आवाल भी आपको बताएंगे और सबसे अच्छी बात यह होगी इसमें कि यह इस ट्रेन का तेज गाम का एक फुल एंड डिटेल्ड रिव्यू भी होगा तो आप सब चुड़े रहे हैं साथ में चाला पर बाते करते हैं सफर के तुरा यहां पर जी एंटर्स होती है और ट्रेनों की आम दुरफ्त और टाइमिंग वगारा की आवाले से लिखा हुगा है कि कुछ सी टाइम कितने बज़े आएगी यह जी पाहर से स्टेशन का मनज़र है रावल पिंटी रेल्वेस स्टेशन का और यह यह हमारी ट्रेन है तेजगम जिसके ओपर हम जा रहे हैं स्टेशन खासा तवील है और साफ भी है यह आप देख सकते हैं जगा जगा पर रखे हुए है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत खुप्सूरत बात है मौसम बहुत प्यारा है अगर रेल्वे के निजाम को ठीक कर लिया जाए ट्रेनों वगारा की हालत को बहतर कर लिया जाए नए ट्रेन हों साफ सुत्रे हों तमाम सहुलियात हों स्पीड बहतर हो तो यकीन करें कि सबसे जो बहतरीन जरीय सफर है वो ट्रेन है अब भी पूरी दुनिया इस वक्त कर लोग पबिक ट्रांसपोर्ट ही उसके हैं तो हमारी गबर ripple अगर नहिसके बहुत्र कर ले तो यह बहुत्र है, है क्यासिए्ट्त Dipl Cortland मैज लें फस इंचे की सहूलत भी आपको भूजाद है वोड़ी सी हिस्ट्री की बात किरें तो रेलवे स्टेशन रावलपिंडी जो है वो 1881 में यह खुत एक कदीम रेलवे स्टेशन में इसका शमार होता है 1881 में इसको बनाया गया था शुरू किया गया तो अब तक आई गया 173 यह से 173 साब से उपर कैसको वक्त हो चुका है अब आपको नांचने बलें तो हम जैसे थोड़ी से फुटी बंदेश को रिष्ट नी करता कि नाश्ता पी नहीं किया हुआ था तो हमने पर लिये नांचने नाश्ते के लिए यहां से यह यह थाई रेलेशन के शिट्वरी आपके राव्पेंट में होते हैं अभी 10 मिन तो सफर की द्वाद रख़ते हैं बिस्मिल्ला अर्मान नहीं स्लवान अलजीज स्फ्लाना अन्याला अमकरनीन वाइन ना इदार अन्यार अमन्त कर्देवूंग जाए हम पर आप देख सकते होंगे के सफाई कब्ली तो भी थायाद महीं रुखा जारा है यह जो पिनको चा यह जो है को जादाना किस इंसाम यह यह तो यह नना मुना सा बच्च भी हमारे साथ महरी पोगी में सफ़ज़ कर रहे हैं आपका नाम जिया है है जानी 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 जगा जगापर यह दिलकश कचरे के क्यांक हम पाकिसान्यों का यह देकिन अब फेवरिट स्पॉर्ट है जाके आ लेगे यह देके सारे बैठी है अधियत कच्छा है कोई फुर्ग नहीं पढ़ रहा तो इस अब फेवरिट स्पॉर्ट नहीं पढ़ रहा है तो इस दिलकिश क्यों में हम जो है ना बैठ के इंजॉई विकर दें है और इसके पहले सफर करें आई यह उसी हाँ में आगे वापस सफर के बेजे नहीं देंगे सारे फ्ले होगा है कच्रे से अब फाई के लिए पी तक तो आया ना कोई भी बंदा नहीं आया जो आगे सफाई करें लिए जब आप सफर करते हैं इस्टार्ड में इस पिलकुल सफ आपको अच्रा है जगा जगा पर रैपर्स पड़े हैं गंदगी हुई पड़ी है और उसको अलब की एक दफ़ भी कुई नहीं है और साफ करने के लिए अच्छा जी कैबन के अंदर जो है इत्विश भी चल रहे हैं जो कि अच्छी बात है लेकिन मुसलसल चले जा रहे हैं अभी कि मुसल बहुत हद तक नॉर्मल है बिल्गुल भी अब मैं देख लिए नार्मल कॉटन के सूट में शलॉर कमीज बैटा हूं मुझे सब्दी फील तक नहीं हो रही है ऐसी सेच्वेशन में जब मुसलसल जो है ना आपके अपार्टमेंट में हीटर चलता रहे और उसको को सस्ट्मों यह मोथ कम कर सकें भंक कर सकें ज्यादए कुछ भी सिस्ट्म नहीं है तो होना तो ऐही चाहिए कि जहां पर यह समां पर जूँ कम आपमाटनिंट है उसके अंजर शिस्ट्म भी हों वे तो यह लाहोर स्टेशन के ऊपर हम पहुँचोंके ए और मैं जो है ना वो फ्लाइ ओवर चड़के दुस्रे साइड पर आयों फकत यह जो स्टेशन का व्यू है यह आप लोगों के लिए तोवर करने और कुछ क्लिप्स लेने के लिए यह देखें लाहूर का रेलवे स्टेशन भी कहा जाता है कि पाकिस्तान के जो चंद बड़े रेलवे स्टेशन उसमें से एक है और उसमें कुछ शक नहीं है अब देख रहे हैं मैं बहुत बहुत दूर से चल के आप अभी तक माशाले यह वैसी है अभी तक भी चल रहे है एक चीज़ मैं बार बार क्या रहूंगा है अगर गवर्मेंट रेलवे सेक्टर के ऊपर तवज्व दे और उसमें सुभूलियात लाए नई गाडियां लाए बोगियां वगेरा तो मतलब ऐसा लेवल का इसका काम चल सकता है इतनी बेतरीन सर्विस के हर कुई रेलवे को ही प्रैफर करेगा कि एक कंफर्टेबल से सफर हो और उसी को ही प्रैफर किया जाए जाए ने जे लावर स्टेशं के हम चाह एक कि लिए थोड़ा चाहते है विट करे रहे हैं गाड़ी थोड़ा रिबर्स ओर इती आगे पिची ओर रही थी और कोई ऐससे नहीं बागना शुरू हो गए गाड़ी जा रही है पहले तो मैं अभी जड़ने लगाता लेकिन पर वो कड कहते हैं कि ने यह प्रिशानना हूं गाड़ी नहीं जा रही है रिवर्स हो रही है तो इसलिए जी पस चाय कर पाद है हो नहीं होता है नहीं हो झाल को प्ली नगे में चाय लेंके जा रहरा हूं तो आप व्हारा भूसे नगे आसमझे यह यह मैं अपने लिए और शो के लिए जिए जो है मुझे लगता है हमारे इस अपार्टमेंट में ना ओके तो जी हम पहुंच चुके हैं ओकाडा रिली स्टेशन बलके अभी ट्रेन चल पड़ी है और हम जो हैं अल इन आल हो चुके हैं इस पूरे के पूरे के पूरे कैबन के हम अवाम जो हैं हम जो सफर करते हैं पैसेंजर अब हमारे यहां पर एक फैमली आके बैठी शोहर मिया बेवी एक बच्चा आप देखें यहां पर यह बकाड़ा चिलके फैंके अभी कुछ यह देखें अजिए सारा उन्होंने जो है नीचे की है टिशूज पहें देखेंगे रहें हैं सारा कुछ यह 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 यहां पर की है और बाहर भी बैटके वह बकाड़ा चीज़ें खा रहे थे और पहुंके जा रहे थे आगे की भी आपको अप्डेट्स डेते रहते हैं फिर यह सिरु सम और है मुलतान रेल स्टेशन चूह ना korkतो how Burke इस है मोलतान के स्टेशnh से क्योंकि मैंने यह स्चाइट कोंट फर ट्रेंग के ओपर सुषर किया है मुल्टान की बात करें तो मुल्टान के हाफिस कि सौन अल्वा जो मशूर मारूफ हैं वो सामने उनका लगा हुआ यहाफिस के नाम से बात कर रहे है। मुल्टान च्छाउनी मस्जिद है, निमाज बीदिया पर शुकते हैं। तो उस यहांए हमने खाने के लिए लिये है थोड़े से अल्वा बुरी कूली है कि दीए और लेची कॉम नहीं ओप आगा BEं तो भी ले लिए in देआ हम, क्लिए खाते हैं वह रहते हैं यह समोसे हैं प्लास्टिक बैग और कोई अप्शन नी था यह है जी हल्वा और पुरी और यह कीनु है यह हमें मिलें मुलतान के रिल्वी स्टेशन के ऊपर और मुलतान का जो शहर है वह सुफिया ऑलिया-ए-कराम के शहर के नाम से मशहूर है तो हम इस वस्वस्त ऑलिया के यह से गुजर रहे हैं और जल्द आएंगे इंशाओला इसको एक्सपोल करने के लिए तब तक हम थोड़ी सी पेट पुजा कर लेते हैं अरसोवों से बहुत भूग लगी हुए थी को प्रापर चीज खाने के लिए मिली नहीं रही थी तो हम खाते हैं और आप जो है ना ज कि यह माशाला लगी हुए खाने पेने में मेरी बीवी का स्पीड जो है न वो कहलें कि जी तुम्हें डोलंपेक्स पे दोड़ना चाहिए बिटा वहाँ पेखाने पीने का कोई कंपिटीशन हो ना तो उसमें इस्वाल होगी मैं सच बता रहा हूं अच्छे खासे उसमें वह आएंगे माक्स पाकिसान के लिए दो तीन हादरबाद पहुचने वाले हैं तकरीबर पाचीस मिनिट तक हम हादरबाद रेलवे स्टेशन जाएंगे ओवराल हमारा जो सफर है वह बहुत रहा है यानि इसको बहुत ज्यादा पहतरीन भी नहीं कहा जा सकता और बिल्कुल जो है ना वह नॉर्मल या खराब भी नहीं कहा जा सकता मैं दो जादर पहले भी पता चुका हूँ कि अगर तो रेलवे अपने कुछ कामलात को बहतर कर लिता है तो यकीन करें ये पहतरीन जरीया सफर होगा पहतरीन अब हमारा तकरीबन चोबीस घंटे का सफर था जो के तीन घंटे टले की विज़ा से मजीद भी बढ़ गया है तो सबसे बड़ा जो हमें फाइदा हुआ वह यह हुआ कि हम सोते हुए भी आया है यह यानि बहुत ज्यादा नहीं तो लेकिन नेंद जो है ना वह जितनी जरूरत होती है उतनी पूरी हुई है और बहुत सुकून के साथ मतलब लपाउं नहीं ठके हैं हम जो है ना यह एंदे वाला फेर रहा होता है यहां पर तो कुछ चीजों को अगर बेहतर करें तो यह बहतरी हो जाएगा यह मैंने अपनी पूरी कोश्च की कि आपको बहुत अच्छे तरीके से इस ट्रेन के सफर की इंफर्मेशन भी दूँ और रिवियू भी दूँ और आपको साथ अगर प्रसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अपनी कीमती राये का इधार करें और मेरे चैनल को सबसक्राइब सब सक्राइब सब सक्राइब करना हरकेज मत फूलें सुबसबोगर टाइम है और अभी मैं नीज से जागाँ तो आपको भाई की आवाज में एक घनूतगी एक पुर इस्रारियत आरी होगी और जब हम नीज से जागते हैं तो बड़ी प्यारी तुकिश सी आवाज होती है लत्ता मंगेशकर, सौन निगम और पतनी के इन के रूहें जो है ना को आवाज में असर कर रही होती है फिर बिलते हैं किसी नई वीडियो के सब्सक्राइब और जितनी लाकियों को कोट्री बना के बेजी है यह कह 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 उनके लिए परड़े हो सुबह नहीं से उसके पढ़ से वीडियो के साथ किसी नए उपसुरों से विलोग के साथ तब तक अपना बहुत सोरा क्याल रखें अपने अर्थ के सफाई रखें अला पेस